आज हम करेंगे चैप्टर नंबर 7, Fundamental Sociometry की Review Exercise No.7 लास्ट तेम हमने इसका Q2 का बी-पार्ट किया था, आज हम करेंगे इसका next question, Q3 Q3 के अगर आप लोग statement की तरफ आएं, तो वहाँ पर statement में लिखा हुए है कि find the value of X, आपने variable X की value find करनी है आपके पास एक diagram given है, वहाँ पर two angles आपके पास हैं, जहाँ पर आपके पास variable x लिखावा है, आपने variable x की value find करनी है, तो अभी हम करेंगे सबसे पर इसका part number one, तो part number one पर आपके पास जो diagram बनी हुई है, two parallel lines है, और इसके ओपर एक transversal है, जो इन दोनो parallel lines को intersect कर रहा है, और आपके पास जो two angles बन रहे हैं, एक angle है आपके पास 42 degree और दूसरा angle है आपके पास x plus 40, 42 degree और ये है x plus 14 degree, ठेक है, आप यहाँ पर जो second है, यहाँ पर जो variable x लिखावा है, हमने इस x की value find करनी है, और बताना है कि यह आपके पास कितने के, किस number के equal आ रहा है, x की value आपके पास क्या आ रही है, तो क्यों कि corresponding angles का मतलब क्या होता है, कि same direction हो और same ही side पे हो, same direction और जैसे यह line के उपर angle है, यह भी दूसरी line के उपर ही, आपके पास angle है और इसी side पे है, ऐसा नहीं है कि यह angle इस side पे होता है, अगर इस side पे होता है, तो आपके पास ये same मतलब corresponding angles आपके पास नहीं होने तो यहाँ पे मैं corresponding angles की property लगाके find out करूँगी कि हमारे पास ये कौन से angles इसके आ रहे हैं. तो सबसे पहले corresponding angle आप लोग angles की property नहीं लगाना जाते तो दूसरी एक और property भी है जो यहाँ पे angles की लग सकती है वो भी आपके आपके पास ये वाला angle find out करें जो भी ये angle आपके पास आजाएगा आपने क्या करना है इसको जैसे कि हमने कहा था कि आपके पास जो two angles होते है एक equals to 180 degree होता है मतलब supplementary angles के आपके पास ये जो two angles को अगर हम add कर दें तो corresponding मतलब consecutive angles को two add कर दें तो आपके पास 180 degree हाना चाहिए तो हम वो वला काम भी यहाँ पर कर सकते हैं ये वले angle और इस angle को अगर मैं add कर दूं तो मेरे पास total जो इसका answer बना चाहिए वो आपके पास 180 के equal इ 80 जो degree वड़ा angle है उससे find out करूंगी फिर देखेंगे कि हमारे पास इसका solve करने से आपके पास जो x की value आईगी वो आपके पास क्या आती है चलें आप start करते हैं part number one given क्या है आपके पास moment angle मैंने आपके पास इस angle के बाद किया तो इसे आप कोई भी variable का name दे लें ठीक है मैं इसे दे देती हूं B या आपके पास angle B आप इसके इलावा कोई भी variable x, y, z में से भी दे सकते हैं x नहीं दे सकते हैं x के इलावा आप कोई भी दे सकते हैं pqrst या फिर abcd कुछ भी variables alphabets में से कोई भी एक alphabet का name दे दिया ज़ा सकता है तो अब मैंने करना यह है कि अगर मैं measurement angle B को add कर दूँ 42 degree के अंदर तो मेरे पास क्या होगा उसका sum 180 degree के equal आना चाहिए यह देखें मैंने आपको एक दफा circle की angle से बताया था circle से जी circle से मैंने आप लोगों को बताया था कि आपके पास जो उपर वाली side होती है यह 180 के equal होती है और नीचे वाली side भी आपके पास 180 degree के equal होती है ठीक है लेकिन आप लोगों ने अगर यह find out करना है कि आपके पास यह 180 इस पूरे का इसमें आपके पास 2 angles भी हो सकते हैं 3 angles भी हो सकते हैं 4 angles भी हो सकते हैं कुतने भी angles हो सकते हैं लेकिन उनका sum आपके पास 180 degree के equal ही आना चाहिए तो यहाँ पर अगर मैं चेक करूँ तो यहाँ पर अगर मैं इन दोनों angles को add करती हैं एक एंगल इस तरफ है एक एंगल इस तरफ है अगर इन दोनों को मैं add करूँ तो total इनका sum 180 होना चाहिए इसी तरह अगर मैं इन दोनों angles को add कर दूँ तो इनका sum भी 180 degree के equal होना चाहिए तो सबसे पहले मैं क्या करूँगे, measurement angle B को add कर दूँगे 42 degree के अंदर तो आपके पास answer 180 degree के equal होगा measurement angle B plus 42 degree equals to 180 degree ठीक है, अब यहां से आप लोगोंने measurement angle B की value find out करनी है 42 degree इसके साथ plus हो रहा है, तो equal के जब दूसरी तरफ जाता है तो आपके पास operation change हो जाता है, मतलब opposite हो जाता है यहां पर plus है, तो equal के दूसरी साइड को जाके क्या हो जाएगा, minus measurement angle B equals to 180 degree minus 42 degree अब आप में क्या करना है 180 degree में से 42 degree को minus करना है तो आपके पास जो इसका answer बन जाएगा वो है 138 degree यह आपके पास आगया है measurement angle B का answer और B हमने किसे कहा था, इसे कहा था मतलब के यह आपके पास हो गया है 138 degree अब आपके पास जो corresponding angles की जो मैंने बात की थी, वो आपके पास क्या थी? यहाँ पर यह मैंने draw किया हुआ, मैंने angle ही गलर draw किया था यह angle आपके पास नीचे की तरफ था हाँ, आप ठीक है जो मैंने आपसे corresponding angles की अब बात की थी, तो corresponding angles का क्या था आपके पास? कि यह देखे, same direction में है, यह भी पहनी parallel line के नीचे भी आपके पास जो है नीचे की तरफ angle है और दूसरी line के भी नीचे की तरफ angle है और same एक ही side पे दोनो angles है तो मतलब कि यह corresponding angles है और corresponding angles आपके पास equal होते हैं, ठीक है? तो equal करेंगे मैं measurement angle B को equal कर दूंगी x plus 14 degree के equal measurement angle x plus 14 equals to, आपके पास है 138 degree मतलब measurement angle B का नेम दिया वा था तो मैं measurement angle B लिख देती हूं, नीचे जाके आपके पास 138 degree राइट कर दूंगी, यह concept property हमने लगाई है, corresponding की, तो आप लिखना चाहते हैं, तो लिख देंवेंशन कर दें, corresponding angles अब आपके पास हमें value चाहिए variable x के, उन्होंने कहा हुआ था 14 इसके साथ plus हो रहा है, तो हमें तो variable x separate चाहिए, तो यह 14 है, आपके पास इस side पे plus हो रहा है, तो दूसरे side पे जाके क्या हो जाएगा? minus, measurement angle x equals 2, चाहिए आप measurement angle x ना भी लिखें, तो भी इससे कोई फर्ट नहीं पड़ेगा, आप just x plus 14 भी लिख दें तो ठीक है, measurement angle b के जगा पे आपके पास क्या है 138 degree, 14 है, इस side पे आके minus 14 हो जाएगा, 138 में से minus कर दे 14, 138 में से जब आप लोग 14 को minus करेंगे तो आपके प 124, measurement angle, हमने measurement angle की बात की है, तो यहाँ पे आपके पास हो जाएगा degree, क्योंकि आपके पास जो angles होते हैं, वो degree की form में होते हैं, तो हमारे पास जो x variable का answer आया है, वो है 124 degree, यह आपके पास था, इसका part number 1, जिसमें हमने यहाँ पे देखा था, कि यह आपके पास b given नहीं, त कोई भी angle की property को fulfill नहीं कर रहा था, क्योंकि एक की direction इस side पर थी, एक की direction opposite थी, तो यहाँ पे कोई भी angle की property satisfy नहीं हो रही थी, इसलिए हमने सबसे पहले angle b को find out किये, ताकि यह आपके पास corresponding angles बन जाए, और इनके angles को हम equal करके variable x की value को find out कर देए, next है, आपके पास इसका part number 2 पार्ट number 2 है, वहाँ पे आप लोगोंने क्या करना है, आपके पास, चले मैं आपको shape बना के थोड़ा सा idea दे देती हूँ, solve आप लोग इससे foot card लीचेगा, आपके पास क्या given है, two parallel lines given है, बलके parallelogram आपके पूरा given है, 61 degree एक angle given है, आप लोगों के पास, दूसरा angle है, two x plus 15 और यहाँ पे आपके पास है 61 degree, हमने find out करना है, यहाँ पे भी variable x की value को, तो मैं आपको थोड़ा सा बता दे दें कि आप लोगोंने इसको find out करना है, तो किस तरीके से करना है, आप यहाँ पे आपके पास एक parallelogram की shape बन गी है, मतलब यहाँ पे आपने parallelogram की properties को satisfy करना है, तो सबसे पहले मुझे यह वाला angle find out करना है, यह find मेरे पास तब ही हो सकता है, यहाँ तो इसके पास यह वाला angle मुझे पता हो, यहाँ तो मुझे यह वाला angle पता हो, इन दोरों में से कोई भी अगर एक angle मुझे पता है, तो मैं इसको find कर सकते हैं, तो सबसे पहले मैं क्या करू मेंग़ा आपके पास अपके पास नहीं कम कर रहे थे तो वो भी आपके पास 61 degree ही आ गया है तो अब आपने यहाँ पर क्या करना है यहाँ पर जो अभी मैंने property बताई थी कि अगर आपके पास आ जाएं तो हम उन दोनों के angles को add कर दें तो आपके पास 180 degree के equal answer आता है तो यहाँ पर क्या करना है आपने वही लगानी है supplementary angles वाली property कि इन दो के angles को add करना है और आपके पास sum जो आजएगा 180 degree के equal आजएगा measurement angle C आपके पास अब C यह वाला angle है इस angle को मैंने कोई name नहीं दिया इसको आपने as it is लिख देना है measurement angle C plus 2x plus 15 equals to 180 degree measurement angle C के जगा पर आपने 61 degree लिख देना है 2x plus 15 as it is equals to 180 degree अब यहाँ पर आप लोगों ने क्या करना है degree अभी आप लोग ना लिखें and पर जब आप answer find out कर लेंगे वहाँ पर आप degree write कर दीजेगा 61 degree और 15 sorry 61 and 15 को अगर आप add करेंगे तो आपके पास यह हो जाएगा 77 180 degree में से आप लोगों ने 77 को minus कर देना तो आपके पास एक number आज आजाएगा आपके पास जो इन दोनों को minus करने से ठीक है इन दोनों को minus करने से आपके पास जो आएगा I think so यहाँ पर क्या लिखा है 77 लिख है तो ठीक है 103 आजाएगा तो अब आपने 2 को इस साइट पर जाकर divide कर देना है पार्ट नमबर 3 में क्या है वहाँ पर भी आपके पास एक shape गिवन होगी और आपने variable x की value को find out करना है तो यहाँ पर आपके पास एक parallelogram गिवन है parallelogram में जो आपके पास इन्होंने angles देने होए है वो है 110 और दूसरा है 3x plus 1 3x plus 1 और यह आपके पास गिवन है 110 डिग्री और इसके नवा इन्होंने आपको इस question में naming भी दी हूँ यह variables की P, Q, R, S P, Q, R, S सबसे बढ़ने आपने लिखना है यहाँ पर P, Q, R, S is a parallelogram यहाँ पर आपके पास parallelogram है तो यहाँ पर जो properties अब लगेंगी वो भी हमने parallelogram के according लगा लिए तो यहाँ पर आपके पास एक movement angle given है और एक आपके पास movement angle I given है यह आपके पास दोनो consecutive points है तो मैंने भी आपनों को एक property बताई थी जो consecutive angles की parallelogram की है कि अगर two consecutive angles आपके पास आ रहे हैं तो उन दोनों का अगर मैं sum करूँ तो आपके पास answer 180 degree के equal आता है तो अगर मैं इन दोनों को sum कर देती हूँ तो आपके पास 180 degree answer आना चाहिए 3x plus 1 plus 110 equals to 180 degree आप लोग लिख लीजे क्योंकि यह आपके पास angle है तो आप इसे measurement की form में लिख दे और यह भी degree है यह भी degree है तो यह भी आपके पास degree है अब देखें अब आपने यहां से x की वे ने find out करनी है तो measurement angle 3x हो गया प्लस यह आपके पास 1 degree plus 110 degree equals to 180 degree 110 के अंदर अगर मैं 1 को add कर देती हूँ तो आपके पास जो इसका answer बनता है वो है 111 equals to 180 degree यह आपके पास इस 3x के साथ sorry plus हो रहा है तो दूसरी साइट पुझा के minus हो जाएगा 180 degree minus अब आप इन दोनों को minus कर दें अगर मैं इन दोनों को minus कर दूँ तो मेरे पास इसका answer 69 degree बनता है ठीक है मेरे पास क्या answer बना है 69 degree मुझे चाहिए just variable x इसके साथ उसके साथ 3 नहीं चाहिए 3 तो हो रहा है x के साथ multiply मतलब मुझे 3 को equal के दूसरे साइट पर लेके जाना है तो जब मैं इस equal के दूसरे साइट पर लेके जाओंगी तो यह अगर multiply हो रहा तो दूसरे साइट पर जाके divide हो जाएगा अब इससे खर जाते हैं divide measurement angle x आपके पास as it is 3, 2's are 6, 3, 3's are 9 और degree आपके पास वैसे ही आपके पास जो variable x का answer आया है वो है 23 degree यह इस तरह हो गया आप लोगों के पास यह part number 3 question number 3 का complete मैंने जस्ट इसमें आपको question number 3 के part number 2 का idea दे दिया था वो आप लोगोंने इसी तरह खुद solve कर लेना वो भी आप easily कर लेंगे तो इस तरह आज हम लोगोंने कर लिया है एक review exercise number 7 का question number 3 complete I hope आपको इस पूरे question के अच्छे से समझ आ गई होगी मुोट धब कर ले ऐसे । मुट प्याशग।